नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Flashes के इस शो Free Hit में। अंकुश हूं मैं, मेरे साथ है आकाश, सेम हमारी नाम राशि है। और Free Hit Show में आप भी काफ़ी अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, आपका समय निकाल कर आप हमें देखते हैं, सुनते हैं, उसमें आपके कमेंट्स आते हैं और आपके और भी बहुमूल्य कुछ कमेंट्स हमें बता सकते हैं कि कल के Free Hit Show में हम क्या टॉपिक लें। अगर आपको लगता है कि इसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए आकाश और मेरे बीच में, आप भी हिस्सा बनना चाहते हैं तो you are most welcome to do so. लेकिन आज के अगर हम मुद्दे की बात करें आकाश, यहां पर हरभजन सिंह ने बोला है कि इशांत शर्मा की बजाय अगर हम प्लेइंग 11 में मोहम्मद सिराज को खिलाते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर कारगर साबित होगा, क्योंकि आप प्लेयर की अगर इस समय फॉर्म को देखें, उसको देखते हुए आपको मोहम्मद सिराज को प्लेइंग 11 में जगह देनी चाहिए, जो उन्होंने अपनी इंप्रूवमेंट दिखाई है पिछले दो साल से, जिसमें उनके सारे के सारे परफॉर्मेंसेस को देखा गया है, जो उनके इन कट आउट कट हो रहे हैं, जो उन्होंने पेस में तब्दीली की है, जो उन्होंने ब्रिस्बेन में फाइव विकेट हॉल वहाँ पे पूरा किया था और उसके बाद आईपीएल में जो उन्होंने यहाँ पे प्रदर्शन किया, और सारी चीज़ें उन्होंने ये काउंट करके यहाँ अपना एक पक्ष रखा है कि ये मोहम्मद सिराज के लिए सबसे बेहतरीन समय चल रहा है और उन्हें प्लेइंग 11 में मौका दिया जाना चाहिए। क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, पहले तो सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और जी हाँ, ये जो बात कही हरभजन सिंह ने कि मोहम्मद सिराज को ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, he should be in the playing 11, मेरे ख्याल से बिल्कुल सही वहां पर बात करी है हरभजन सिंह ने, क्योंकि देखिए इशांत शर्मा जो है ओवर द ईयर्स उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है और इनफैक्ट हम जब भी एटलीस्ट टेस्ट क्रिकेट की बात करते हैं तो आप इशांत शर्मा के ऊपर हमेशा नज़र रखते हैं। लेकिन देखिए क्रिकेट जो है हमेशा बदलता रहता है और खिलाड़ी भी हमेशा बदलते रहते हैं। वो एक ज़माना था जवागल श्रीनाथ, वेंकटेश प्रसाद का, अब जमाना जो है वो भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह, ईशांत शर्मा, उमेश यादव, शमी जैसे गेंदबाजों का है। लेकिन आने वाला समय जो है देखिए आपको यंग टैलेंट के ऊपर पूरी तरीके से आपको विश्वास करना पड़ेगा। मोहम्मद सिराज है, अगर वहां पर मैं बात करूं आवेश खान है आपके पास, प्रसिद्ध कृष्णा है, ये जो अलग अलग आईपीएल से खिलाड़ी बाहर निकल कर आएंगे उनके ऊपर आपकी नजर होनी चाहिए।
जी।
और बिल्कुल सही बात यहां पर बोली है, देखिए बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस अगर आईपीएल की बात करूं मोहम्मद सिराज की, क्या धारदार गेंदबाजी रही आईपीएल में। उससे पहले ऑस्ट्रेलिया के टूर में जब मोहम्मद सिराज को लेकर गई थी टीम इंडिया, बढ़िया गेंदबाजी वहां पर करी थी सिराज ने। तो मेरे ख्याल से ये एक बढ़िया बयान भज्जी की तरफ से, देखिए क्योंकि खुद गेंदबाज हैं, वो समझते हैं कि फॉर्म में होना किसी गेंदबाज के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और ये समझिए कि आप अगर World Test Championship का मुकाबला यहां पर जीत जाते हैं, फाइनल्स मुकाबला जीत जाते हैं, तो ढाई साल तक आपकी संप्रभुता रहने वाली है यहां पर। ढाई साल के लिए, अगले ढाई साल के लिए वो कप आपसे कोई नहीं छीन सकता, ठीक है ना। उसके बाद जब ढाई साल के बाद दोबारा वहां पर होगा World Test Championship का मुकाबला, तब देखा जाएगा। लेकिन अभी के लिए टीम इंडिया नंबर एक पर इसलिए है क्योंकि आपके पास ऐसे बढ़िया बल्लेबाज और ऐसे बढ़िया गेंदबाज हैं। देखिए क्योंकि बल्लेबाजों का तो क्या है, उनको तो सिर्फ टिककर खेलना है, लेकिन गेंदबाजों के ऊपर दारोमदार रहता है टेस्ट मैच में कि आपके पास सुबह से लेकर शाम तक आपको नब्बे ओवर करने हैं, उससे भी ज्यादा कभी कभी ओवर हो जाते हैं अगर इनिंग्स बढ़ जाती हैं।
प्लस आपको वहां पर लगातार अटैक करना है। आ, बल्लेबाज वहां पर हमेशा डिफेंड करके कोशिश करता है कि एक खराब गेंद आए उसके ऊपर मैं वहां पर शॉट लगाऊं, चौका या छक्का मिले या फिर एक रन में चुरा लूं। लेकिन गेंदबाज के ऊपर छह के बाद छह के बाद छह गेंदें जो उसको फेंकनी होती है, उसमें उसकी स्ट्रेंथ का, उसके मनोबल का सबसे बड़ा टेस्ट होता है वहां पर। अगर मैं बात करूं गेंदबाजी करने में, खासकर टेस्ट मैच मुकाबले में, तो यहां पर देखिए सिराज ने अपने आप को, जब वो पहले मोहम्मद सिराज आए थे टीम इंडिया के लिए खेलना उन्होंने शुरू किया था, काफी अच्छी शुरुआत थी नहीं उनकी, थोड़ा शुरू में डगमगाए जरूर, लेकिन देखिए over the period of time उन्होंने अपने आप को बढ़िया तरीके से ढाला है, बढ़िया तरीके से उन्होंने अपने आप को री इन्वेंट किया है और ये एक अच्छा साइन है मोहम्मद सिराज के लिए भी। और मैं पूरी तरीके से वहां पर तवज्जो रखता हूं भज्जी के साथ कि भज्जी ने जो ये बोला कि यहां पर सिराज को प्लेइंग इलेवन में जगह जरूर मिलनी चाहिए, आप इशांत शर्मा को रखिए या फिर इशांत शर्मा को हटाकर आप एक मुकाबले में जो है मोहम्मद सिराज को जरूर रखिए। शमी को आप नहीं ड्रॉप कर सकते क्योंकि वो आपके स्पीयर हेड गेंदबाज हैं। इशांत शर्मा जो है वहां पर देखें तो मेरे ख्याल से तीसरे जो तेज गेंदबाज होने चाहिए, जो थ्री फाइव थ्री टू का जो रेशो लेकर हमेशा भारत चलती है कि दो स्पिनर तीन तेज गेंदबाज, तो यहां पर शमी, ईशान और मोहम्मद शमी को लेकर रखना चाहिए। वहीं पर स्पिनर्स की अगर हम बात करें, चलिए वो तो एक दूसरे दिन की एक बात हो सकती है, लेकिन यहां पर जब हम भज्जी की आज बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही बोला, सिराज अच्छी फॉर्म में है और अगर आप एक अच्छी फॉर्म के खिलाड़ी को गेम से बाहर रखेंगे तो फिर जब आप उसको दोबारा खिलाएंगे, क्योंकि उसके बाद देखिए ये एक मैच खेलेंगे, उसके बाद पूरे एक महीने का गैप है, उसके बाद जाकर आप इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलेंगे, तो कहीं इसमें कहीं धार कम ना हो जाए, इसलिए ये बढ़िया मौका है, खिलाइए मोहम्मद मोहम्मद सिराज को वहां पर। पांच दिन का गेम है और मेरे को लगता है कि वो अपने कप्तान विराट कोहली को बिल्कुल निराश नहीं करेंगे।
साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि जैसे आप भी बोल रहे हैं वहाँ बुमराह हैं और शमी हैं, ये दोनों अपनी जगह बना रहे हैं वहाँ पर, इनको कोई डाउट नहीं है कि यहाँ पर ये दोनों पेस अटैक नहीं खेलेंगे।
बिल्कुल।
तो यहाँ तीसरे अगर गेंदबाज की बात हुई तो उन्होंने वहाँ इशांत शर्मा, हालांकि देखिए इशांत शर्मा पांचवें पायदान पर हैं इस समय भारत के लीडिंग विकेट टेकर्स की अगर हम बात करें, पहले नंबर पर अनिल कुंबले, दूसरे नंबर पर कपिल देव साहब, तीसरे नंबर पर हरभजन सिंह, चौथे नंबर पर जहीर खान और उसके बाद 303 विकेट इंटरनेशनल करियर में, टेस्ट करियर में फास्ट गेंदबाज जो ले चुके हैं वो है इशांत शर्मा और उनका काफ़ी शानदार प्रदर्शन वहाँ पर रहता है और वहाँ की कंडीशंस को अच्छे से समझते हैं, परिस्थितियों को समझते हैं। और दो हज़ार चौदह की बात है, उन्होंने सात विकेट वहां पे निकाले थे इंग्लैंड में और मतलब ऐसे कई उनके परफॉर्मेंसेज रहे हैं जिसमें उन्होंने बल्लेबाजों को परेशान किया, फिर चाहे रिकी पॉन्टिंग हो, चाहे वो इंग्लैंड के बल्लेबाज हों, चाहे वो साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज हों, तो वो परफॉर्मेंसेस के आधार पर ही आपका इतना बड़ा आंकड़ा और भारतीय फास्ट गेंदबाज की वो सूची में आपका नाम पांचवें नंबर पर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर मोहम्मद सिराज के फॉर्म को देखते हुए, उनके इंप्रूवमेंट्स को देखते हुए और उनके कॉन्फिडेंस को देखते हुए उन्होंने यहाँ पर भज्जी ने बात बोली है कि ये अगर इशांत शर्मा नहीं खेल रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, इशांत शर्मा की जगह यहाँ पे मोहम्मद सिराज को खिलाना चाहिए। दो पेस अटैक आपके पास ऑलरेडी हैं जिसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा, लेकिन तीसरा अगर फास्ट बॉलर अगर वो चुनते, अगर वो कप्तान होते तो बतौर कप्तान वो यहाँ पर मौका मोहम्मद सिराज को देते। और देखिए कितना कठिन होता है आकाश कि आप जब ऑस्ट्रेलिया गए थे यहाँ पे खेलने के लिए और बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में कितना ज़्यादा प्रेशर था आपके ऊपर, दबाव था, और ऐसे में विराट कोहली वहाँ पे कप्तान, विराट कोहली को वहाँ से वापस आना था, उनको पता था कि डिलीवरी डेट क्या होती है, आपको उस चीज़ का अनुमान रहता ही है।
जी।
पहला मैच आप खेले, मैच आप 36 पर आपकी टीम ऑल आउट हुई, एक टेस्ट इतिहास में अब तक सबसे लोएस्ट इन, इनिंग्स आपका स्कोर वहाँ पर अब अपना स्वर्णिम अक्षरों में जगह बना चुका है। लेकिन उसके बाद जो बाउंस बैक हुआ, लेकिन मोहम्मद सिराज के साथ पर्सनली जो एक जो जान माल का नुकसान हुआ, उनके परिवार का एक सबसे बड़ा कीमती सदस्य उनके फादर साहब, जो इंतकाल उनका वहां पर हुआ, और वहां से उन्होंने एक फैसला जो लिया कि मुझे टीम के साथ यहां पर रहना है। और कितना मेंटली देखिए आप कितना डिस्टर्ब रहते हैं उस समय, आपने फिजिकली आप बिल्कुल तैयार हैं मैच खेलने के लिए, फिटनेस लेवल आपका बिल्कुल सही है, आप मैच प्रैक्टिस में थे, आप आपने सेशंस पूरे अटेंड किए, लेकिन यहाँ पर मेंटली भी उस गेम में आपको उतना ही तैयार रहना पड़ता है, प्रिपेयर रहना पड़ता है।
जी बिल्कुल।
लेकिन वहाँ मेंटली जब आपके ऊपर ये चीज़ चल रही होगी, आपके एक्सपायर हो गए हैं डैड, इंतकाल हो गया है उनका, और यहाँ पर कितना डिस्टर्ब हो जाता है प्लेयर, लेकिन उन्होंने वहाँ पर कितना मजबूती के साथ अपने आप को संभाला और ये फैसला उन्होंने लिया कि मुझे वहाँ पर अपनी टीम के लिए खेलना है। और यहाँ फाइव विकेट हॉल का जो उन्होंने वो जो प्रदर्शन किया था ब्रिस्बेन में, और उन्होंने उसे डेडिकेट किया अपने फादर को।
जी।
तो ये मोहम्मद सिराज की जो पिछले कई टाइम से, चाहे मैचेस की परफॉर्मेंस ले लें या फिर उनके साथ पर्सनल जो घटनाएं घटी, दुर्घटनाएं हम कहेंगे, तो उसके बावजूद जो परफॉर्मेंसेस हुई हैं, इसीलिए यहाँ पर हर क्रिकेट एक्सपर्ट्स की, सीनियर्स की, फैंस की यहाँ नज़र मोहम्मद सिराज पे विशेष रूप से रहने वाली है। और देखिए आईपीएल में 2019 की बात है, जब रसल ने उनको चारों दिशाओं में बड़े बड़े शॉट लगाए थे, और तब ऐसे परफॉर्मेंस के बाद जब दोबारा रसल बैटिंग पे आते हैं तो आपको वो कहीं ना कहीं याद आ जाते हैं वो शॉट्स, क्योंकि प्लेयर वही है, फॉर्मेट वही है, टीम आपकी वही है, और रसल भी उसी टीम से खेल रहे हैं।
बिल्कुल।
और यहाँ पर अब आपको उस परफॉर्मेंस में जो धुनाई हुई वहाँ पे, धुआंधार जो उन्होंने चारों कोनों में जो बॉल पहुंचाई है आपकी, लेकिन यहाँ पर जो उन्होंने रसल को जो पेस पे बीट किया, जो उन्होंने यॉर्कर्स और बॉल टू बॉल उन्होंने अच्छा हिट किया था रसल को, तो यहाँ इसीलिए इनके ऊपर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। स्मूथ एक्शन हो चुका है, ज़्यादा स्मूथ हो चुका है पहले से, जंप कितना बढ़िया है, फॉलो थ्रू कमाल का है, रिलीज बॉल बढ़िया हो रहा है, इन एंड आउट आपका बढ़िया कट हो रहा है गेंद, स्विंग आपका बहुत शानदार हो रहा है।
बिल्कुल।
और इंग्लैंड में जब आप मैच खेलने जा रहे हैं, और इंग्लैंड में तो आपका कहते हैं ना ख्वाब होता है, आपका आ, सपना रहता है कि वहाँ पे आप अपनी ड्रीम डिलीवरीज वहाँ पे डालें, और जिस तरह की फॉर्म से आप इस समय जा रहे हैं उसमें तो आपकी ड्रीम डिलीवरीज वहाँ पे बड़े बड़े बल्लेबाजों को परेशान करेगी।
बिल्कुल।
और वहाँ न्यूजीलैंड के बल्लेबाज, मुझे लग रहा है कि इस बार मोहम्मद सिराज उनको पूरा हंड्रेड परसेंट अपना दिखाने वाले हैं, दमखम अपने जो आग उगलती गेंदें हैं। तो ये 18 से 22 जून जो साउथहैम्पटन में फाइनल मुकाबला है, जिसके लिए सारे दिग्गज क्रिकेटर्स के कुछ ना कुछ कमेंट्स आ रहे हैं और उसमें उनकी कोई टिप्पणियां आ रही हैं, क्या होने वाला है, कई हम रोज़ के रोज़ देखिए इसके ऊपर बातें भी कर रहे हैं। हालांकि हरभजन सिंह ने बैटिंग के में भी अगर बात बताई कि शुभमन गिल जो पंजाबी पुत्र है, तो उनके लिए भी उन्होंने ये बात बोली है कि शुभमन गिल शानदार देखी वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में 92 भी किया उन्होंने, उन्होंने वहाँ पे अच्छी बैटिंग की, वहाँ उन कंडीशंस में ओपनर वहाँ पर आप अपने स्ट्रोक्स खेल रहे हैं और उसके बाद उनके लिए थोड़ा सा दुर्भाग्यपूर्ण था। ये थोड़ा अनफॉर्चुनेट रहता है कि अच्छे मैचेस के बाद आप जब यहाँ आए और इंग्लैंड में आपके रन निकले नहीं बल्ले से, और आईपीएल भी देखिए लगातार मैचेस खेलने को मिलते हैं आईपीएल में, और वहाँ पर आपकी लगातार परफॉर्मेंसेस गिरी ही और डाउनफॉल गया आपका आईपीएल के अंदर।
जी।
लेकिन यहाँ पर उन्होंने बोला कि अगर इंग्लैंड के अंदर यहाँ बैटिंग ओपनिंग अगर हमारी शानदार रहती है, जिसमें आप अगर रोहित शर्मा, क्योंकि रोहित शर्मा देखिए वहाँ पर इंग्लैंड अगर वर्ल्ड कप की बात करें तो क्या शानदार वहाँ पे बैटिंग थी रोहित शर्मा की, और रोहित शर्मा के साथ अगर आप आ, इनको लेकर आते हैं शुभमन गिल को, शुभमन गिल के पास एक बेहतरीन मौका है कि अपनी वो फॉर्म जो ऑस्ट्रेलिया के बाद थोड़ी सी खो गई थी उसको फिर से वो वहाँ पर अच्छा परफॉर्म करें, अच्छी बैटिंग करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो 21 पर 15 पर 10 पर 2 आउट होने का पिछले टेस्ट मैचेस में हमने देखा है, तो वो कारवां ना रहे। तो वहाँ जो एक बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है विराट कोहली के ऊपर, चेतेश्वर पुजारा के ऊपर, एक काफ़ी बड़ा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है कि आप आपके ऊपर, क्योंकि यहाँ से अगर विराट कोहली या चेतेश्वर पुजारा का एक और झटका लग गया तो फिर उसके बाद फिर आपके पास क्या है कि प्रेशर ज़्यादा आ जाता है और बैट्समैन फिर उस प्रेशर को कैसे हैंडल करेगा।
बिल्कुल।
तो हरभजन सिंह के ये कुछ पॉइंट्स थे कि कैसे यहाँ पर प्लेयर्स के ऊपर उन्होंने जो फोकस किया, और विशेष रूप से जडेजा भी उन्होंने यहाँ पर स्पिनर्स की भी बात की। जैसे पेस अटैक में तो हमने तीन नाम, नामों के ऊपर डिस्कशन किया, जिसमें बुमराह जिसमें बुमराह के साथ शमी एंड मोहम्मद सिराज।
शमी।
लेकिन उन्होंने स्पिनर्स की बात की तो स्पिनर्स में तो उन्होंने जडेजा के ऊपर बहुत ज़्यादा, जिसे बोलते हैं ना, भरपूर विश्वास के साथ उन्होंने बोला है कि जडेजा की वहाँ पर काफ़ी हाफ सेंचुरीज हैं।
<laughs>
जडेजा इस समय जो तरह तरह के गेंद फेंक रहे हैं और जो फिटनेस उन्होंने कायम रखी हुई है अपनी, जो आईपीएल में उन्होंने प्रदर्शन किया है, तो जडेजा से भी उनकी खासा उम्मीदें हैं।
जी बिल्कुल, देखिए जड्डू से सभी को उम्मीदें हमेशा से रहती हैं, जब भी जडेजा चाहे बल्लेबाजी करने के लिए चाहे गेंदबाजी करने के लिए या फिर सिर्फ फील्ड पर ही हो, तो आपको पता है कि वहां पर आपको एक ऐसा खिलाड़ी हमेशा नजर आएगा जो अपना हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट हमेशा देगा खेल में। और यही बेस्ट बात है रविंद्र जडेजा की कि उनके साथ इतनी कॉन्ट्रोवर्सीज होती रही हैं अगर मैं बात करूं, लेकिन इसके बावजूद वो हमेशा अपने आलोचकों को अपने क्रिकेट से शांत करते हुए आए हैं। ये नहीं कि सोशल मीडिया पे कुछ पोस्ट कर दिया, ये ऐसा कुछ नहीं करते, वो अपने क्रिकेट से वहां पर अपने आलोचकों को शांत करते हैं। और देखिए अगर हम आईपीएल की बात करें, ये आईपीएल उनके लिए कितना धमाकेदार आईपीएल रहा। हर्षल पटेल जो कि लीडिंग विकेट टेकर थे आईपीएल 2021 के फर्स्ट लेग में, उनकी धुआंधार बल्लेबाजी करके फुल ऑन पिटाई करी। और मैं उस टाइम हम, हम यहाँ पर बैठ के डिस्कशन कर रहे थे, लाइव डिस्कशन, आपको याद होगा अंकुश, और देख रहे थे कि यहाँ पर गेंद डली और, और कोहली की गर्दन सीधा ऊपर ही जाती थी कि गेंद सीधा ऊपर जा रही है, कहीं नीचे ग्राउंड में लैंड ही नहीं कर रही है। तो देखिए उनके पास वो पूरा you know fitness है। देखिए वो करने के बाद उन्होंने सिर्फ एक या दो ओवर जो है वो वहां पर रहे डगआउट में, थोड़ा उन्होंने रेस्ट किया और उसके बाद फटाफट आ गए वहां पर गेंदबाजी करने के लिए और फील्डिंग भी करी उन्होंने। तो देखिए ये एक फिटनेस दिखाता है। देखिए बहरहाल वो तो ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर्मेट होता है, छोटा फॉर्मेट है, लेकिन हम जानते हैं कि टेस्ट मैच में भी वो बढ़िया तरीके से बल्लेबाजी करते हैं, बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करते हैं, फिटनेस का उनका कोई आ, सामी नहीं है। आ, सब अपनी तरफ आ, अपनी जगह सब है। अगर विराट कोहली है तो विराट कोहली से मैं तो उनको थोड़ा बेहतर ही मानता हूं फिटनेस के मामले में रविंद्र जडेजा को, आ, क्योंकि उनके पास वो मेंटल प्रेशर नहीं है जो विराट कोहली के पास होता है बतौर कप्तान। तो यहां पर जी हां बिल्कुल आपने सही बोला कि यहां पर अगर आप जडेजा को देखें, जडेजा आपके लिए number one spinner, number one allrounder के रूप में। वहीं अगर दूसरे स्पिनर की बात करें तो यहां पर आपको कॉन्टेम्पलेट करना पड़ेगा कि आप यहां पर किसको खिलाएंगे। आप अक्षर को खिलाएंगे, अश्विन को खिलाएंगे या फिर आप वॉशिंगटन सुंदर को खिलाएंगे। तीन ऑप्शन आपके पास वहां पर मौजूद हैं। मेरे ख्याल से यहां पर अगर जाना चाहिए तो आपको जाना चाहिए अपने दो बेस्ट खिलाड़ियों के साथ, यानी कि रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा के साथ, क्योंकि देखिए इसके बाद पांच मैचों की लंबी सीरीज है इंग्लैंड के साथ, वहां पर भी स्पिनर्स को अपनी भूमिका निभानी है। आप ये नहीं कह सकते कि हम पांच पेसर खिलाएंगे वहां पर और स्पिनर एक भी नहीं खिलाएंगे। तो यहां पर आपको थोड़ा सा समय जो है अपने और खिलाड़ियों को भी देना पड़ेगा। यंग खिलाड़ी हैं, वॉशिंगटन सुंदर हैं, अक्षर पटेल हैं। अक्षर पटेल ने बहुत ही बढ़िया डेब्यू किया था भारत में, मोटेरा के स्टेडियम में, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में बढ़िया गेंदबाजी इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने करी थी और फाइव विकेट हॉल भी उन्होंने वहां पर पाया था। तो देखिए वो उनके पास वो क्षमता है, लेकिन अभी वो क्षमता सिर्फ भारत में दिखाई दी है, वो क्षमता बाहर कैसे होगी ये अभी देखने के लिए आई थिंक वो पांच मैचों की टेस्ट सीरीज एक बेटर कैटलिस्ट साबित होगा, एक बेटर टेस्टिंग ग्राउंड है rather than world test championship के।
बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए वहां पर 375 400 के आसपास आपका अगर पहली पारी में स्कोर चला जाता है, हम फाइनल मुकाबले की भी बात कर रहे हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के, और जो पांच टेस्ट मैच की सीरीज़ है जिसमें इंग्लैंड के साथ हमारा मुकाबला होगा और वो आसान नहीं होगा। तो अगर पहली पारी में अगर आप बैटिंग करते हैं तो साढ़े तीन सौ, पौने चार सौ, चार सौ, ये आंकड़ों के बीच में अगर आपका स्कोर रहता है तो आप अपनी पकड़ मजबूत कर लेते हैं मैच के अंदर। अगर आप पहली पारी में बैटिंग कर रहे हैं और अगर टॉस आप नहीं जीत पाए किसी कारणवश और आपको फील्डिंग करने का मौका मिला है, तो सामने वाली टीम भी देखिए दमखम के साथ ही वो फैसला लेती है।
बिल्कुल।
साढ़े तीन सौ, चार सौ रन के आसपास अगर उनका रहता है तो उसके जवाब में आपको भी वहाँ पर वैसा ही मुंह तोड़ जवाब देना पड़ता है। तो यहाँ पे बल्लेबाजों की भी हम बात करेंगे। गेंदबाजी के ऊपर तो देखिए हरभजन सिंह और आकाश ने और मैंने यहाँ पर बता दिया कि बुमराह, शामी, मोहम्मद सिराज, रविचंद्रन अश्विन, अक्षर पटेल, अब जडेजा या फिर अक्षर पटेल, लेकिन जडेजा के ऊपर हरभजन ने और आकाश ने कॉन्फिडेंस दिखाया है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज हूँ कि अक्षर पटेल, क्योंकि जैसे जैसे हरभजन सिंह ने यहाँ पर बात कही है ना कि कमाल की फॉर्म में है मोहम्मद सिराज, और मोहम्मद सिराज इस समय जो इम्प्रूवमेंट कर कर उन्होंने दिखाया है, अपनी जो काबिलियत उन्होंने प्रूव की है ग्राउंड में, और वो प्रूव उन्होंने अपने एक्शन में किया है।
<laughs>
वैसे ही यहाँ पर लगातार तीन मैचेस में जो शानदार प्रदर्शन किया था इंग्लैंड के साथ ही यहाँ पर अक्षर पटेल ने, इसलिए मैं यहाँ पर कंफ्यूज हूँ कि अच्छी फॉर्म में चल रहे प्लेयर को आप जितना ज़्यादा मौका देंगे वो उतना ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है।
जी बिल्कुल।
तो खैर अब यहाँ पर बल्लेबाजों की बात करें तो देखिए विराट कोहली तो कप्तान है ही, वो तो खेलेंगे खेलेंगे, लेकिन चेतेश्वर पुजारा आएंगे, रहाणे आपको नज़र आएंगे, कीपर आपको ऋषभ पंत नज़र आएंगे, लेकिन अब दो ओपनर जो होंगे जिसमें आप, अब आपसे मैं पूछता हूं कि यहाँ पर या फिर शुभमन गिल, रोहित शर्मा, मयंक अग्रवाल, के एल राहुल।
जी। मयंक अग्रवाल। जी मेरे ख्याल से यहाँ पर जो है ओपनिंग जो है भारत को करवानी चाहिए, क्योंकि लेफ्ट एंड राइट का कॉम्बिनेशन, तो मैं जाना चाहूंगा यहाँ पर रोहित शर्मा और शुभमन गिल के साथ।
बहुत बढ़िया, देखिए रोहित शर्मा, शुभमन गिल, हालांकि पसंद मेरी भी रोहित शर्मा शुभमन गिल है, लेकिन जो माइक हैसन जो न्यूजीलैंड के कोच साहब, जो उन्होंने 2012 से लेकर 2019 तक वहाँ पर हेड कोच का एक बहुत बड़ा काम किया न्यूजीलैंड के लिए, और न्यूजीलैंड फाइनल में 2019 के वर्ल्ड कप में पहुंची भी थी, तो कोच की बहुत अहम भूमिका रहती है।
जी।
तो उन्होंने भी बोला वहाँ पर कि मयंक अग्रवाल न्यूजीलैंड के साथ जो उन्होंने प्रदर्शन किया, मयंक अग्रवाल को वहाँ पे मौका ज़रूर मिलना चाहिए, उनकी पसंद मयंक अग्रवाल है ओपन। अच्छा, उनकी बात सुनने के बाद मेरे भी क्या है कि आंकड़े ताज़ा हो जाते हैं, क्योंकि मयंक अग्रवाल की अगर आप, हम कल बात ही कर रहे थे कि डेब्यू में 76 की है, उसके बाद लगातार दो सेंचुरीज की, डबल सेंचुरीज जो उन्होंने बनाई, साउथ अफ्रीका के साथ डबल सेंचुरी बनाई, बांग्लादेश के साथ डबल सेंचुरी बनाई, न्यूजीलैंड में जाकर उन्होंने सेंचुरी बनाई, तो ये बिल्कुल ही चमत्कारी कुछ आंकड़े होते हैं जिसके ऊपर टीम इंडिया भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज चल रही होगी।
जी बिल्कुल, जी।
मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा जो फैसला होगा कि वहाँ पर ओपनिंग, क्योंकि ओपनिंग ही है जहाँ पे आपकी शुरुआत होती है और वहाँ पे ओपनिंग पेयर ही है जो आपका बड़ा स्कोर आपको लेके जाता है। अगर ओपनिंग आपकी सौ रन के आसपास की अगर ओपनिंग साझेदारी हो गई तो फिर आप जो साढ़े तीन सौ चार सौ की उम्मीद कर रहे हैं ना, तो वो वहाँ पे पाँच सौ के आसपास पहला पहला पारी फर्स्ट इनिंग में आपका जब लग जाता है स्कोर बोर्ड पर, तो फिर सामने वाली टीम क्या धराशायी ही नजर आती है, क्योंकि मेंटल लेवल आपका बिल्कुल ही हिल जाता है उस समय।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो यहाँ पर देखते हैं कि शुभमन गिल रोहित शर्मा या फिर मयंक अग्रवाल रोहित शर्मा या फिर मयंक अग्रवाल शुभमन गिल या फिर के एल राहुल रोहित शर्मा या फिर क्या इन चारों में से दो नजर आएंगे, ये हम थोड़ा सा
जी हाँ, ये क्या <laughs> ये मंत्रणा और तंत्रणा जो है वो तो कोच रवि शास्त्री और विराट कोहली और उस दिन जो है वहां पर पिच को देखने के बाद टीम जो है अपने हिसाब से वहां पर हिसाब लगाएगी कि भाई कौन से खिलाड़ियों को यहां पर जगह मिलनी चाहिए प्लेइंग 11 में और खासकर ओपनिंग किससे यहां पर करवाई जाए। तो चलिए बहरहाल हमारे इस फ्री हिट के आज के शो में इतना ही। हमारे साथ बनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जी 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 जी
आकाश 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 अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं, क्योंकि टीम वहां पर अनाउंस हो गई हुई है जो श्रीलंका में वाइट बॉल के साथ टीम इंडिया खेलेगी। दो टीम्स खेल रही हैं, एक खेल रही है रेड बॉल के साथ टीम इंडिया वहां पर, और एक खेल रही होगी वाइट बॉल के साथ श्रीलंका में।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो श्रीलंका में जो टीम के लिए चुनाव हुआ है उसमें आज चर्चा होने वाली है। वो आज जो क्लब हाउस के अंदर एक बहुत से लोग अपना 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 व्यू पॉइंट रखते हैं कि उनका क्या मानना है, वैसे ही क्लब हाउस के अंदर आज इस टॉपिक के ऊपर बहुत बड़ी चर्चा होने वाली है कि टीम इंडिया के कप्तान जो श्रीलंका में वाइट बॉल के साथ टीम भेजी गई है जिसमें तीन टी ट्वेंटी तीन ओडीआई होंगे, उसके कप्तान हैं गब्बर श्री शिखर धवन।
जी हाँ जी हाँ, यहाँ पर शिखर धवन को जो है कप्तानी की बागडोर दी गई है। अब ये देखना होगा कि गब्बर की बागडोर की कप्तानी में किस तरीके से वहां पर जो है टीम इंडिया पार्टिसिपेट करेगी। लेकिन अगर आप उस पूरी टीम को देखेंगे तो आपको लगेगा ये पूरी टीम जो आईपीएल का मिश्रण है।
<laughs> देखिए वही मैं बताने जा रहा था कि शिखर धवन तो कप्तान है ही है, और पृथ्वी शॉ शानदार फॉर्म में चल रहे हैं।
<laughs> जी बिल्कुल,
पृथ्वी शॉ, देवदत्त पडिक्कल, ऋतुराज गायकवाड़, सूर्य कुमार यादव, मनीष पांडे, हार्दिक पांड्या, नीतीश राणा, ईशान किशन विकेट कीपर रखे हैं, संजू सैमसन भी विकेट कीपर गए हैं वहां पर, यूजी चाहल, राहुल चाहर, गौतम, कृणाल पांड्या, कुलदीप यादव, वरुण चक्रवर्ती, भुवनेश्वर कुमार वाइस कैप्टन है, कमाल, बहुत बढ़िया, दीपक चाहर, नवदीप सैनी, चेतन सकारिया, और जो नेट बॉलर्स होते हैं जो वहाँ पे लेके गए हैं जिन बॉलर्स को, तो ईशान पोरेल, संदीप वॉरियर, अर्शदीप सिंह, साई किशोर, सिमरजीत सिंह।
क्या बात।
तो ये श्रीलंका में जो तीन टी ट्वेंटी तीन ओडीआई, उसमें गब्बर कप्तान है, उसमें भुवनेश्वर कुमार वाइस कैप्टन भेजे गए हैं, और टीम आपके सामने जो हमने सुनाई है।
एक बात तो जान के सब लोगों को बड़ी खुशी होगी कि कुलचा जा रहा है, कुलचा जा रहा है। यहाँ पर यूजी चहल और कुलदीप यादव दोनों जो है उन दोनों को वहां पर चांस मिलेगा खेलने का। ये यहाँ पर एटलीस्ट स्क्वाड में उनको रखा गया है कि कुलदीप यादव का कुछ दिनों पहले बयान भी आया था, उन्होंने बोला था कि भाई मेरे को बड़ी उम्मीद है कि श्रीलंका के टूर के लिए मुझे वहां पर स्क्वाड में रख, रखा जाएगा। और उनकी शायद वो कहते हैं ना, कभी कभी आप दिल से मांगे तो भगवान आपकी ज़रूर सुनता है और दिन में एक बार सरस्वती आपकी ज़बान पर ज़रूर बैठती है। तो शायद उन्होंने ये सोचकर बोला होगा और वही हुआ है। देखिए स्क्वाड में उनको जगह मिली है, प्लेइंग इलेवन में जगह मिलती है कि नहीं मिलती है ये एक बहुत बड़ा सवाल है अभी भी। क्या कुलदीप यादव को प्लेइंग इलेवन में जगह मिलेगी कि नहीं मिलेगी, लेकिन स्क्वाड में जी हाँ कुलदीप यादव को उनकी खराब परफॉर्मेंस जो पिछले आई, आई अगर मैं बात करूं यहाँ पर आईपीएल में भी उनकी कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस रही नहीं, और उसके बाद इंग्लैंड के खिलाफ उनको सिर्फ एक मुकाबला खिलाया गया था, उसके अंदर भी वो कुछ ज़्यादा कमाल कर नहीं पाए थे, बहुत बुरी तरीके से पिटाई हुई थी उनकी। तो यहाँ पर उनको चांस एक बार दोबारा से दिया गया है, टीम इंडिया ने, मैनेजमेंट ने उनके ऊपर विश्वास जताया है। अब देखते हैं कि क्या प्लेइंग इलेवन में उनको चांस मिल पाता है कि नहीं।
और इंग्लैंड और न्यूजीलैंड का जो सेकंड टेस्ट मैच जो सीरीज चल रही है, पहला मैच ड्रॉ हो चुका, उसके बाद कल एजबेस्टन में वहाँ पे मैच खेलना शुरू हो चुका है और इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का वहाँ फैसला लिया था।
जी।
और इंग्लैंड के अभी 258 सात विकेट के नुकसान पर हैं और 258 with loss of seven wickets. उसके बाद आज खेल शुरू होगा जैसे समय अनुसार जैसे रहता है खेल। लेकिन वहाँ पर अगर ओपनर्स की बात करें, रॉरी बर्न्स काफ़ी शानदार 81 करके गए, डोमिनिक सिबली 35 करके गए, जैक क्रॉली बिना खाता खोले गए, जो रूट कल फिर से उनका स्कोर बड़ा देखने को मिला नहीं, चार रन पे वो गए, ओली पॉप 19, डेनियल लॉरेंस अभी 67 पर बैटिंग कर रहे हैं और जेम्स ब्रेसी बिना खाता खोले वापस हुए, ओली स्टोन 20 रन बनाकर वापस गए और मार्क वुड अभी अभी बैटिंग कर रहे हैं 16 रन पर। वहीं अगर ट्रेंट बोल्ट गेंदबाजी की बात करें जो वापस आए हैं, पिछले मैच में वो खेले नहीं थे और इस मैच में उन्होंने दो विकेट लिए हैं, तेईस ओवर डाले हैं उन्होंने।
जी।
मैट हेनरी 22 ओवर में उन्होंने छियासठ रन दिए हैं, दो विकेट लिए हैं। नील वैगनर 20 ओवर डाल के बासठ रन दिए हैं, एक विकेट उनके नाम। डैरिल मिशेल 11 ओवर 23 रन, उनको कोई कामयाबी विकेट के रूप में मिली नहीं है। और अजाज पटेल 14 ओवर 34 रन और दो विकेट उनको मिले हैं। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड ने देखिए काफ़ी शानदार यहाँ पे टॉस बेशक इंग्लैंड जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरा, लेकिन वहाँ पर न्यूजीलैंड ने बढ़िया वहाँ पर गेंदबाजी की है और सिर्फ दो सौ अट्ठावन रन ही बनने दिए हैं और सात उनके बैट्समैन वापस लौटा दिए हैं। तो आज का ये दूसरा खेल शुरू होगा और उसमें न्यूजीलैंड की यही कोशिश होगी कि लंच तक वहाँ पर इंग्लैंड को वापस भेज दिया जाए, 300 से पहले पहले ऑल आउट कर दिया जाए और फिर उनके ऊपर कम से कम 100 रन की बढ़त बना ली जाए और ये मैच का फिर नतीजा आपको देखने को मिल जाएगा।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर घमासान अभी भी जारी है। देखिए World Test Championship के मुकाबले से पहले न्यूजीलैंड पहला मुकाबला ड्रॉ हो गया था इंग्लैंड के खिलाफ, क्योंकि तीसरे दिन का खेल वैसे ही वॉश आउट हो गया था। और अब यहाँ पर दूसरे अगर बात करें टेस्ट मैच में बढ़िया एक समय जो पकड़ बना रखी है न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने, देखने लायक है। अब देखना होगा बल्लेबाजी के मामले में क्या वही दमखम दिखा पाएगी न्यूजीलैंड की टीम।
और कल जो वेस्ट इंडीज़ के साथ दुर्घटना हुई है, वेस्ट इंडीज साउथ अफ्रीका का टेस्ट सीरीज शुरू हो चुकी है।
<laughs>
वहाँ पे वेस्ट इंडीज़ बैटिंग पे बुलाई गई, साउथ अफ्रीका ने टॉस जीता और बैटिंग पे बुलाई और वहाँ पे साउथ अफ्रीका ने वेस्ट इंडीज़ को 97 पर बिल्कुल धराशायी कर दिया। सारे बैट्समैन ताश के पत्तों की तरह वहाँ पे बिखरे हैं, आया राम गया राम का वहाँ पे खेल हुआ है। 97 ऑल आउट, जिसमें केमार रोच ने 10 ओवर में 27 रन देके एक विकेट लिया। माफ़ कीजिएगा, ये मैं अब वेस्ट इंडीज़ के गेंदबाजों की बात पहले करने लग पड़ा। मैं बताना चाह रहा हूँ कि वहाँ पे जो वेस्ट साउथ अफ्रीका के गेंदबाजों ने किया, साउथ अफ्रीका के गेंदबाजों की अगर हम बात करें, वहाँ पर रबाडा 10 ओवर में 24 रन देके एक विकेट, लेकिन लुंगी एनगिडी ने शानदार वहाँ पे 5 विकेट हॉल लिया है। लुंगी एनगिडी वहाँ पर रबाडा के साथ ओपनिंग पेयर जो शुरुआत की है आपके तेज गेंदबाजों ने, तो लुंगी एनगिडी ने वहाँ पे नई गेंद से जो परेशान किया। 14 ओवर्स में 5 जो विकेट लिए हैं उसमें उन्होंने सिर्फ मात्र उन्नीस रन दिए थे। और इसके साथ अब नॉटजे 11 ओवर चार विकेट पैंतीस रन देकर, महाराज और मुल्डेर को कोई विकेट मिला नहीं। तो वहीं पर अगर आज साउथ अफ्रीका की बात करें तो साउथ अफ्रीका इस समय 128 पर चार हो चुके हैं और साउथ अफ्रीका की तरफ से 60 करके गए हैं मार्करम जो ओपनर आए थे, और डुसेन 34 पे बैटिंग कर रहे हैं, क्विंटन डिकॉक बैटिंग कर रहे हैं चार रन पर, तो चार उनके भी मेन प्योर बैट्समैन आउट हो चुके हैं। लेकिन अब आपकी जो बढ़त है वो बढ़ती जाएगी। अगर आप ढाई सौ बनाते हैं तो आपका कम से कम डेढ़ सौ का उनके ऊपर बढ़त हो जाएगी। तो वेस्ट इंडीज़ जो पहले ही 97 पर ऑल आउट हो चुकी है, उनको सेकंड इनिंग में कहीं ना कहीं उसका भी गम रहता ही है, क्या पता मूव ऑन कर भी जाएं। आपको भुलाना जल्दी पड़ता है, और बुरे मैच आपको जल्दी भूलने पड़ते हैं और अच्छे मैचों की यादों के साथ आपको उतरना पड़ता है। तो यहाँ पर देखने लायक होगा। यहाँ पे आज का ये दिन दूसरा दिन है इंग्लैंड न्यूजीलैंड के टेस्ट मैच का सेकंड डे, और यहाँ पर साउथ अफ्रीका वेस्ट इंडीज़ के इस पहले टेस्ट मैच का दूसरा दिन। और अब यहाँ से हम आपसे भी इजाज़त चाहेंगे। Free Hit Show में आप हमारे साथ जुड़े हैं और ऐसे ही आप बने रहिए Free Hit Show में। आपको क्या लगता है कि किस टॉपिक के ऊपर आगे की चर्चाएं होनी चाहिए, आप उसमें भी हमारी सहायता कर सकते हैं, आप अपना व्यू पॉइंट रख सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप शेयर भी करिए। क्या कहेंगे आकाश?
जी बिल्कुल, आप हमारे को हमारे सभी सोशल पे फॉलो कर सकते हैं, Twitter, Instagram, Facebook, और इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारे को क्लब हाउस पे फॉलो नहीं किया है तो Sports Flashes को आप फॉलो ज़रूर करें। क्लब हाउस पर हर रोज़ दोपहर को तीन बजे हम आ, मैं, अंकुश, जॉय और हमारे कुछ और साथी, और उनमें से आप भी एक हो सकते हैं, हमारे साथ डिस्कस करेंगे कि क्या एक जो हमारा टॉपिक होता है उसके पर हम डिस्कशन करेंगे। तो हमारे को आप क्लब हाउस पर भी आप फॉलो अब करना शुरू कीजिए। तो बहरहाल इस वीडियो में आज हमारे लिए और आपके लिए सिर्फ इतना ही। हम आपसे मिलेंगे कल एक बार फिर फ्री हिट के एक और नए एडिशन में। तब तक के लिए हमको दीजिए इजाजत। नमस्कार।
Thank you, thank you Akash.